सो नमस्कार दोस्तों, आज एक नए वीडियो में फिर से आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं कुछ ही दिनों से देख रहा हूँ, ये जो मेरा SANTRO है इसमें दो ऐसा नेगेटिव पॉइंट है जो कि बहुत ही परेशान करने वाली बात हो चुकी है। अभी जो मैं इसको अभी दो साल होने ही वाला है, तो इसके अंदर मैंने ऐसा दो नेगेटिव पॉइंट निकाला है। शायद आप भी इस नेगेटिव पॉइंट को महसूस किया है, जिस जिसके पास ये SANTRO है, नई वाली SANTRO है, शायद आपको भी ये नेगेटिव पॉइंट पता चल चुका है। लेकिन मैं आज ये इसका जो दो नेगेटिव पॉइंट है इसको मैं अच्छी तरह से डिस्क्राइब करूंगा और एनालिसिस करूंगा और उसका मैंने एक सोल्यूशन भी निकाला है। तो चलिए आज वीडियो को शुरू करते हैं और उसके बारे में बताते हैं कि ये जो नेगेटिव पॉइंट है ये कैसा है और ये जो नेगेटिव पॉइंट है इससे कैसे बचा जा सकता है। तो चलिए दोस्तों देखते हैं, पहले कार के अंदर चलते हैं। तो पहला जो नेगेटिव पॉइंट मैं आपको बताने जा रहा हूँ वो है पिलर को लेके, ए पिलर को लेके। तो ये आप देख सकते हो, ये है ए पिलर और ये है बी पिलर और पीछे है सी पिलर। तो पहला जो नेगेटिव पॉइंट है वो है ए पिलर के लिए। तो चलिए अंदर जाके देखते हैं और आपको भी बताते हैं कि नेगेटिव जो पॉइंट मैं आपको बताना चाहता हूँ वो है क्या। तो ये जो आप ए पिलर देख रहे हो ना, मैं कुछ ही दिनों से देख रहा हूँ और इस नेगेटिव पॉइंट को महसूस भी कर रहा हूँ। ये जो ए पिलर है, जब हम इस साइड को टर्निंग लेते हैं, यानी कि राइट साइड को टर्न लेते हैं, तो आप देख सकते हो ये इसका जो मोटाई है वो देखिए कितना है। ये मेरे ख्याल से ये सिक्स इंचेस के बराबर है, सिक्स या सेवन इंचेस के बराबर है। तो जब हम इसको, इस कार को टर्न लेते हैं राइट साइड के ओर, तो ये जो पिलर है इससे जो विजिबिलिटी होता है राइट साइड का, राइट साइड का जो रोड होते हैं वो बहुत ही कम आते हैं और चांसेस रहते हैं एक्सीडेंट होने के। तो आप जब भी राइट साइड को टर्न लेते हो तो बहुत अच्छी तरह से ध्यान से टर्न लेना, नहीं तो ये जो पिलर है, ये पिलर है, ये बहुत ही डिस्टर्ब करती है टर्न लेने के समय। मतलब आपको जो विजिबिलिटी है, व्यूज है राइट साइड का, यानी कि राइट साइड से इस तरह से जो कार आते हैं उसको ठीक तरह से दिखाई नहीं पाते हैं, मतलब हम दिख नहीं पाते हैं कि उस साइड से क्या आ रहा है। ये जो ए पिलर है ये बहुत ही डिस्टर्ब करते हैं और अच्छे से व्यू भी हम नहीं पाते हैं। तो ये है इसका फर्स्ट नेगेटिव पॉइंट। शायद जिस जिसके पास ये SANTRO कार है, अगर आपने अभी तक महसूस नहीं, नहीं किया है तो एक बार देख लेना राइट टर्न लेके। जब आप ऐसे तो हम अभी खाली जगह पर खड़े हैं, यानी कि एक फील्ड के अंदर खड़े हैं, तो यहाँ कुछ नहीं प्रॉब्लम होता है। लेकिन जब हम सिटी में चलते हैं जहाँ बहुत ज़्यादा ट्रैफिक रहते हैं, यानी कि क्राउडेड एरिया रहते हैं, वहाँ पे बहुत ही ज़्यादा ये परेशान करते हैं। ये जो ए पिलर है, मेरे ख्याल से इसको इतना मोटा ना करके थोड़ा सा अगर पतला कर देता है तो मेरे ख्याल से व्यूज़ बहुत ही अच्छा आता टर्निंग लेने के समय और इतना परेशान भी नहीं होते हैं। तो चलिए अभी चलते हैं नेक्स्ट नेगेटिव पॉइंट के अंदर। और नेक्स्ट जो नेगेटिव पॉइंट है, यानी कि ये सिर्फ नेगेटिव पॉइंट नहीं है, ये SANTRO का एक प्रॉब्लम भी है, और वो है रिवर्स गियर को लेके। पहले पहले जो जब मैंने ये कार खरीदा था तो उस टाइम पे ये प्रॉब्लम नहीं आता था, लेकिन अभी डेढ़ साल क्रॉस कर चुका है ये जो मेरा SANTRO कार है, तो ये मुझे अभी बहुत ही यानी कि 90% ये प्रॉब्लम मुझे फेस करना पड़ रहा है, क्योंकि इसका जो रिवर्स गियर है वो डालने से, वो एक बार डालने से वो नहीं डाल पाते हैं। यानी कि जब भी हम इस कार को रिवर्स गियर में डालते हैं तो वो ठीक तरह से डालते नहीं है, यानी कि रिवर्स गियर लगते नहीं है। तो इसी की वजह से अगर अगर आपने अगर इस कार को सिटी में चला रहे हो और आपको रिवर्स गियर लगाना है तो उस टाइम पे अगर ये दिक्कत आ गया तो बहुत ही प्रॉब्लम हो सकता है, क्योंकि वहाँ भीड़ भाड़ बहुत ज़्यादा रहते हैं, पीछे कार रहते हैं, आगे कार रहते हैं। तो ये है इसका नेगेटिव पॉइंट में। तो मैं एक बार इसको क्लच प्रेस करके दिखाता हूँ, ये ऐसे करके रिवर्स गियर अभी लग रहा है, लेकिन बीच बीच में मैंने अभी नोटिस कर रहा हूँ ये दस बार से जब मैं इसको अगर आप ये अगर आप इस कार को दस बार रिवर्स गियर लगाओगे उनमें से नौ बार आपको ये फीलिंग्स आएगा, यानी कि ये रिवर्स गियर एक चांस में लगते ही नहीं है। तो उसका एक सोल्यूशन भी है मेरे पास, और ये जो प्रॉब्लम है इसका एक वीडियो मैंने शॉर्ट में डाला था, अगर आप लोगों ने नहीं दिखा है तो अभी देख लीजिए। इसका जो सोल्यूशन है वो फटाक से मैं इसको दूर कर देता हूँ। तो चलिए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या है। पहले सीट को पीछे थोड़ा कर लेते हैं। मान लो अगर आपका कार न्यूट्रल पे है और आपको रिवर्स गियर लगवाना है तो आप क्या करोगे? सिंपली सी बात है, आपको ये जो आप क्लास देख रहे हो, ये क्लच, और इसको रखना है न्यूट्रल पर, और ये जो आप क्लच देख रहे हो इसको हम क्या करते हैं, इस क्लच को हम लोग क्या करते हैं, एक बार प्रेस प्रेस करता है ऐसे करके, एक बार प्रेस करके रिवर्स गियर को लगाते हैं ऐसे करके। मगर ये जब नहीं लगेगा तो आपको क्या करना है, ये जो आप क्लच देख रहे हो इसको डबल प्रेस करना है। डबल प्रेस करने में यानी कि एक दो ऐसे करके डबल प्रेस करके रखना है, एक दो, और फिर इसको रिवर्स में लगाना है ऐसे करके। तो ये आराम से रिवर्स गियर लग जाते हैं और इतना प्रॉब्लम भी क्रिएट नहीं करते हैं। तो यही है इसका सोल्यूशन। अगर आपके पास भी SANTRO कार है और आपको भी ये प्रॉब्लम महसूस होता है तो आप ऐसा ही कीजिएगा, क्लच को डबल प्रेस करके अपना जो रिवर्स गियर है उसको लगा देना है। तो ऐसे करके आप अपना जो प्रॉब्लम है वो आपको ठीक कर सकते। तो दोस्तों आज मैं SANTRO का दो नेगेटिव पॉइंट बताया, एक तो ए प्लेयर को लेके और एक रिवर्स गियर को लेके। तो ये तो मैं ठीक नहीं कर सकता हूँ, लेकिन इसका जो सोल्यूशन है वो भी मैंने आपको बता दिया है। तो दोस्तों अगर आज का वीडियो आपको अच्छा लगा है तो एक लाइक कीजिएगा और नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि मैं कार रिलेटेड ऐसे वीडियो अपने चैनल पे डालता रहता हूँ और ड्राइविंग रिलेटेड वीडियो भी अपने चैनल पे डालता रहता हूँ। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही, फिर मिलेंगे दूसरे वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, जय हिंद।